हेलो फ्रेंड्स, मैं ज़िया आप सभी का स्वागत करता हूं आज के इस इवनिंग सेशन के अंदर, जहां पे हम थोड़ी सी forex मार्केट के बारे में बात करेंगे। एंड इनफैक्ट पूरा जो ग्लोबल मार्केट है थोड़ा सा डगमगा गया है। forex मार्केट में भी जो इंपॉर्टेंट, जो मोस्ट वॉलेटाइल जो पेयर्स होते हैं वो भी थोड़ा नीचे आ चुके हैं। स्टॉक मार्केट भी नीचे की तरफ आ चुका है, यूएस मार्केट भी नीचे की तरफ आ चुका है। तो मार्केट में थोड़ा सा करेक्शन का मोड है, लेकिन इसी गिरावट के अंदर मौके मिलते हैं, अपॉर्चुनिटीज़ मिलती हैं कि आप और हम एक अच्छी सी एंट्री लें और अच्छा खासा मुनाफा कमाएं। ओके, तो ये चीज़ लागू होती है forex के ऊपर भी लागू होती है, स्टॉक में भी होती है, क्रिप्टो में भी होती है। एंड इनफैक्ट जो लोग क्रिप्टो करते हैं वो octafx को भी यूज़ कर सकते हैं। और वापस से ये कहूँगा कि आप में से जो लोग इंटरेस्टेड हैं forex के अंदर और एक ब्रोकर ढूंढ रहे हैं अच्छा जहाँ पे आप ट्रेड कर सकते हैं, तो octafx को ट्राई करना बनता है। और पहले उनका डेमो ट्राई करना, बढ़िया लगे then you should go with the real account. और उनके पास बहुत अच्छे खासे ऑफर्स हैं, प्रमोशंस हैं फॉर इंडियन यूज़र्स, और दशहरे के मौके पे भी अच्छे खासे वहाँ पे ऑफर्स वगैरह चल रहे हैं जहाँ पे आप गोल्ड वगैरह ट्रेड वगैरह कर सकते हैं। अब इस सेशन को आगे कंटिन्यू करूँ उससे पहले थोड़ा सा दो लाइन बातें करते हैं हम forex के ऊपर लेके, क्योंकि बहुत सारे लोगों के क्वेश्चंस आते हैं, कमेंट्स आते हैं कि क्या सर forex इंडिया के अंदर Legal है कि Illegal है। मैं ज़्यादा लंबा नहीं खींचूंगा, शॉर्ट में आपको बता दूंगा। और बहुत सारे लोगों का ये भी कहना रहता है कि सर forex सिर्फ आईएनआर पेयर के साथ किया जा सकता है। तो देखिए, forex जो है Legal है इंडिया के अंदर ट्रेड करना। ओके, आप आईएनआर पेयर्स को पकड़ के अच्छा खासा उसमें ट्रेड कर सकते हैं। ओके, अब SEBI का एक रेगुलेशन आया था, मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पे, तो आपके कुछ डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। ये SEBI की वेबसाइट है। ओके, और यहाँ पे इनका एक सर्कुलर है 2017 का निकला हुआ है, और इस सर्कुलर को आप पढ़ सकते हैं। अगर आप चाहते हैं तो मैं लिंक वगैरह डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा कि clarification on exchange traded cross currency derivatives contracts euro USD, GBP USD और यूएसडी जेपीवाई। मतलब SEBI ने अपना एक रूल पास किया है कि पहले जो आईएनआर के पेयर्स में हम ट्रेड करते थे उसके अलावा अब आप क्रॉस करेंसी पेयर्स जो होते हैं उसके अंदर भी ट्रेड कर सकते हैं। तो मैं जितने भी अपनी एनालिसिस वगैरह बताता हूँ ये तीन पेयर्स को ही पकड़ के बताता हूँ, क्योंकि as per the SEBI regulations इसमें ट्रेड करना अलाउ है। और इनफैक्ट ये जो तीन करेंसी पेयर्स हैं ये काफ़ी वॉलेटाइल है और इसके अंदर ही सबसे ज़्यादा वॉल्यूम रहती है और अच्छा खासा आप इसके अंदर पैसा कमा सकते हैं। ओके, तो ये सारी चीज़ें आप पढ़ सकते हैं, पूरा डिटेल्स इसके अंदर दिया हुआ है। तो आईएनआर पेयर्स तो मोस्टली बहुत सारे जो इंडियन के ब्रोकर्स हैं जो स्टॉक्स के हैं उनके अंदर भी आप ट्रेड कर सकते हैं। और कुछ ऐसे ब्रोकर्स हैं SEBI रजिस्टर्ड जहाँ पे आप क्रॉस करेंसी डेरिवेटिव्स कॉन्ट्रैक्ट्स जो होते हैं यूरो यूएसडी, जीबीपी यूएसडी और यूएसडी जेपीवाई को ट्रेड कर सकते हैं। ओके, तो आई होप ये चीज़ें तो आपको क्लियर हो गई होंगी कि आईएनआर पेयर्स के साथ साथ ये तीन पेयर्स के अंदर भी जो बहुत मोस्ट वॉलेटाइल पेयर्स हैं इसके अंदर आप ट्रेड कर सकते हो इंडिया के अंदर। ओके, इसके अलावा जो दूसरे पेयर्स हैं वो अलाउड नहीं है इंडिया के अंदर। और रही बात ब्रोकर की, टोटली डिपेंड्स अपॉन यू। आपको इंडियन ब्रोकर्स अगर सही लगता है तो आप इंडियन ब्रोकर्स पे जा सकते हैं, SEBI रजिस्टर्ड ब्रोकर्स है तो आप उसके पास भी जा सकते हैं। इंटरनेशनल ब्रोकर जो आपको अगर आपको अच्छा लगता है, जहाँ पे बहुत कम लेवरेज होती है, ज़्यादा वॉल्यूम होती है, तो आप उसको भी सिलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कि मैं बताता हूँ, यहाँ पे octafx बताता हूँ, तो उनका डेमो वगैरह पे आप ट्राई कर सकते हैं, ठीक है। डेमो पे ट्राई करने में कोई नुकसान नहीं रहता है, ओके। आपको ट्राई कर सकते हैं, फिर आपको अच्छा लगता है तो कोई भी आप इंटरनेशनल ब्रोकर को भी पकड़ सकते हैं। तो it totally depends upon you on selection of broker. रही बात करेंसी पेयर्स की, वो मैंने आपको क्लियर कट बता दी है। ये तीन करेंसी पेयर्स के अंदर आप ट्रेड करेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है आपको, ओके। तो आई होप कि अब पिक्चर जो है वो अच्छी खासी क्लियर हो गई होगी आपकी, ओके। अब हम फटाफट एनालिसिस के ऊपर चलते हैं, ज़्यादा वक्त नहीं लूँगा आपका। तीन करेंसी पेयर्स हैं, इसके हम एनालिसिस करेंगे और इसके बाद एक जो सेशन आएगा उसके अंदर मैं क्रिप्टो के एनालिसिस करूंगा और रात को एक सेशन आएगा उसके अंदर मैं स्टॉक मार्केट के हम एनालिसिस करेंगे। कुछ अच्छे स्टॉक्स हैं जिनके अंदर आपको हमको इनपुट करना चाहिए इस गिरते मार्केट के अंदर अच्छा खासा मुनाफा के लिए, ओके। तो पहला जो करेंसी पेयर है वो यूरो यूएसडी है, आपके सामने चार्ट है और मैंने यहाँ पे वन आवर का चार्ट पकड़ा है। मैं ब्रॉड टाइम फ्रेम पकड़ रहा हूँ क्योंकि बहुत तेज़ी से ये नीचे की तरफ गिर रहा है, तो छोटे मोटे टाइम फ्रेम में घुस के कुछ फ़ायदा नहीं है। यहाँ पे अच्छी खासी हमें स्विंग ट्रेड मिल सकती है। तो यूरो यूएसडी वन आवर का चार्ट है और यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने पूरा support line resistance line draw करके रखा है, तो मुझे काफ़ी क्लियर कट एक आइडिया मिल जाती है कि अगर ये तोड़ता है तो नेक्स्ट कहाँ पे आके रुकेगा। इट्स दैट सिंपल, कुछ ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं किया, कुछ इसके अंदर चीज़ें और इंडिकेटर मैंने यूज़ नहीं की हैं क्योंकि मुझे सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस पे सारी चीज़ें मालूम पड़ रही हैं। तो यहाँ पे अब जो इसकी फ्लो आ रही है वो नीचे की तरफ आ रही है और कह सकते हैं कि one point one seven double three five जो है ये इसका एक सपोर्ट है यहाँ पे। अगर इसको तोड़ेगा तो इसको नेक्स्ट सपोर्ट मिलेगा one point one six nine eight six, okay. तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, एक शॉर्ट पोजीशन यहाँ पे ओपन करते हैं, ओके। तो यहाँ पे मैंने यूरो यूएसडी का यहाँ पे चार्ट ओपन करके रखा है और यहाँ पे फटाफट एक नया ऑर्डर हम प्लेस करते हैं, पॉइंट वन का लेते हैं और मार्केट एग्जीक्यूशन नहीं करूँगा, पेंडिंग करूँगा क्योंकि मैं वेट करना चाहता हूँ कि वो सपोर्ट लेवल टूट जाए उसके बाद। और यहाँ पे आ, सेल स्टॉप डालना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि हम वेट कर रहे हैं कि वो एक नीचे तक लेवल आ जाए फिर हम उसमें से शॉर्ट पोजीशन ओपन करें। 272 पे मैं एक शॉर्ट पोजीशन रखता हूँ, अगर वो सपोर्ट नीचे टूटता है तो ओके, क्योंकि टूटेगा तो बहुत तेज़ी से नीचे जाएगा, ये पक्का है, ओके। और टेक प्रॉफिट वगैरह अगर मेरे को डालना है तो मैं कितना डालता हूँ, नीचे का सपोर्ट यहाँ पे, उससे पहले थोड़ा सा बहुत एक सपोर्ट मिला था तो मैं थोड़ा सा पहले निकलूँगा, यानी कि वन एक सौ सत्तर चालीस, ओके। तो मैं यहाँ पे डाल देता हूँ टेक प्रॉफिट मेरा एक सौ सत्तर चालीस डाल देता हूँ, ओके, और ऑर्डर यहाँ पे प्लेस कर देता हूँ, ठीक है। और यहाँ पे मार्केट की जो न्यूज़ है वो भी काफ़ी मैटर करती है। अगर मैं यहाँ पे देखूँ तो जो लेटेस्ट न्यूज़ है, Euro Commission urging UE governments to step in response to the Covid pandemic, okay, मतलब कि यूरोपियन नेशंस यूएस वगैरह में जो कोविड के जो केसेस हैं वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ रहे हैं, तो उसके वजह से वहाँ पे वापस से पैनिक है। पैनिक इसलिए कि वापस अगर सब बढ़ जाएगा तो वापस बिजनेस वगैरह ठप हो जाएंगे, क्योंकि जो बड़े खिलाड़ी होते हैं उनका ये रहता है कि मार्केट गिरने से पहले अपना प्रॉफिट बुक कर लो। नेक्स्ट हम आते हैं U S D J P Y पे आते हैं और ये काफ़ी अच्छा करेंसी पेयर है, काफ़ी ज़्यादा वॉलेटाइल रहता है और इसका चार्ट बहुत सिंपल है। फोर आवर का मैंने यहाँ पे चार्ट ओपन कर रखा है और इसका एक जो डाउन चैनल है उसके अंदर ये अच्छा खासा यहाँ पे मूव कर रहा है। जब भी हम डाउन चैनल बनाते हैं और जब प्राइस उसके अंदर मूव करता है तो हमें कहीं ना कहीं उसमें एक सपोर्ट भी दिख जाता है। ये रेड लाइन देख रहे हैं, सपोर्ट, सपोर्ट को तोड़ा, यानी कि अब जो चैनल की जो मिड लाइन है उससे नीचे आएगा और प्राइस अभी वापस से एक और चैनल का जो लास्ट सपोर्ट है उसके पास अटका पड़ा है। ओके, इसको तोड़ देगा तो प्राइस अच्छा खासा और नीचे आ सकता है, that is one zero three point double five three यहाँ तक आ सकता है। ओके, तो we are waiting for the breakout in the down side, क्योंकि हमेशा से ब्रेकआउट का वेट करना अच्छी बात रहती है। यहाँ पे आपको न्यू ऑर्डर पे क्लिक करना है, then pending order पे जाइए, सेल स्टॉप पे जाइए और आपको one zero three point nine nine one रख सकते हैं। ओके, सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस का काम चल रहा है तो यहाँ पे हमें सपोर्ट मिल सकता है, यानी कि one zero three point eight forty one. Okay, तो दस पंद्रह पिप्स हम यहाँ पे उठा सकते हैं। तो यहाँ पे आप लिख दीजिए one zero three point eight forty डाल दीजिए। ओके, ऑर्डर प्लेस कर दो। ओके, तो ये भी हमारा ऑर्डर प्लेस हो गया है। शाम के टाइम पे यूएस मार्केट जब सेशन ओपन होगा तब फ्लक्चुएशन आएगी, एंट्री हमें अच्छी खासी यहाँ पे मिल सकती है। फाइनली हम बात करते हैं जीबीपी यूएसडी की बात करते हैं और ये फोर आवर का चार्ट है और यहाँ पे देख सकते हैं एक जो रेजिस्टेंस है जो लगभग इसका कह सकते हैं हम one point two nine double six eight के आसपास चल रहा है, उसको ब्रेक कर दिया है लेकिन उसके आसपास घूम रहा है। तो यहाँ पे भी अगर इसको ब्रेक करता है तो अच्छा खासा नीचे जा सकता है। नीचे का इसको सपोर्ट है one point two eight double six zero के आसपास है। ओके, एंड uh, ये स्विंग कॉल ही मैं बता रहा हूँ। ओके, ये स्कैल्पिंग वगैरह करने की भी ज़रूरत नहीं है क्योंकि मार्केट काफ़ी ज़्यादा वॉलेटाइल है। स्कैल्पिंग करेंगे, एसएल वगैरह रखेंगे, आराम से वो हिट हो जाएगा। ठीक है, तो better go with the swing call. Thirty minute chart के अंदर अगर सपोज करो हम यहाँ से इसको इस तरह से ड्रॉ करते हैं। ओके, जब ट्रेंड लाइन हम ड्रॉ करते हैं तो कम से कम दो या तीन लाइन पॉइंट्स जो होते हैं वो टच होना चाहिए। तो यहाँ से इसको हमने ऐसे ड्रॉ किया और यहाँ से हमने इसको इस हिसाब से ड्रॉ किया। ओके, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एक ट्रायंगल का ब्रेकआउट ऑलरेडी हो चुका है। यहाँ पे ब्रेक हुआ, जैसे ही ब्रेक हुआ सीधा प्राइस नीचे गया। ओके, नीचे कहाँ कहाँ गया आप देख सकते हैं कि जब मैंने एक पुरानी वीडियो बनाई थी तो उस समय मैंने ये सारे सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस ड्रॉ किए हुए थे। तो प्राइस देखिए हर एक जो सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस है, मैं इसको बड़ा करता हूँ, हर एक सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस पे उसको यहाँ पे एक हॉल्ट मिल रहा है। यहाँ पे मिला, थोड़ा सा रुका, फिर यहाँ पे आया तो आप देख सकते हैं वापस से प्राइस ऊपर गया, फिर वापस से प्राइस नीचे आया, फिर यहाँ पे जो एक सपोर्ट है यहाँ पे भी थोड़ा सा वो हॉल्ट हुआ, ऊपर गया, लेकिन इसको यहाँ पे इसने ब्रेक कर दिया। तो जीबीपी यूएसडी में तो ऑलरेडी ब्रेकआउट के बाद अच्छी खासी यहाँ पे पोजीशन ओपन हुई और अच्छा खासा यहाँ पे टारगेट अचीव हो चुका है। फोर आवर का चार्ट हमें क्लियर कट यहाँ पे ये बताता है कि ये जो लेवल है Two nine five four six, one point two nine five four six के अगर नीचे आता है, सपोज कीजिए यहाँ पे आ जाता है one point two nine five double two के आसपास आता है, then you should open a short position और उसका आप टारगेट रख सकते हैं one point two nine three eight six के आसपास रखते हैं, वो ईजिली इसको हिट कर सकता है। ओके, और इसको भी अगर ब्रेक करेगा तो काफ़ी अच्छा खासा चांसेस है कि हम one point two eight double six zero के आसपास जा सकते हैं G B P U S D के अंदर। और ये भी याद रखिए कि मार्केट जब ओपन होता है तो काफ़ी ज़्यादा आज मेरे ख्याल से वॉलेटाइल हो सकता है, फ्लक्चुएशन काफ़ी अच्छी खासी हो सकती है और अगर नीचे की तरफ प्रेशर बनता है तो ये सारे टारगेट बहुत आसानी से यहाँ पे अचीव हो सकते हैं। ओके, तो दोस्तों ये थी complete analysis on euro USD, USD JPY और जीबीपी यूएसडी को लेके। और वापस से यही कहूँगा कि आप अगर कुछ एक पोजीशन क्रिएट करते हैं तो पहला थोड़ा सा अपना एक रिसर्च कर लीजिए, अपनी एनालिसिस कर लीजिए, मिला के देख लीजिए, अगर सब कुछ सही लगता है then you should go with a call. इस वीडियो को वाइंड अप करने से पहले यही कहूँगा कि अगर एक अच्छे खासे वॉल्यूम को टेस्ट करना चाहते हैं आप, ये सब हाई वॉलेटाइल जो करेंसी पेयर्स हैं, तो आप octafx को ट्राई कीजिए, उनका डेमो ट्राई कीजिए, उस पर जाइए, सीखिए अच्छे से कि एक अच्छे खासे जो मार्केट होता है, हाई वॉल्यूम मार्केट के अंदर किस हिसाब से ट्रेड की जाती है, किस हिसाब से प्रॉफिट कमाया जाता है, और एक अच्छा खासा आपको एक्सपीरियंस मिल सकता है octafx के ऊपर। ओके, और उनका एक डबल डिपॉजिट का ऑफर भी चल रहा है कि अगर आप रियल अकाउंट ओपन करते हैं तो नीचे जो प्रोमो कोड दिख रहा है उसको अगर आप यूज़ करेंगे तो आपकी जो डिपॉजिट अमाउंट है वो डबल हो जाएगी फॉर trading. तो ये भी अच्छा ऑप्शन है, दशहरा का भी काफ़ी अच्छे खासे ऑप्शन हैं, तो उनकी वेबसाइट पे आप जाके देख सकते हैं। ओके, तो आप देख सकते हैं कि जीबीपी यूएसडी इस लाइन को इसने यहाँ पे ब्रेक कर दिया, आराम से शॉर्ट पोजीशन ओपन करो, यहाँ पे प्रॉफिट बुक करो। ओके, तो दोस्तों वीडियो पसंद आई होगी तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना, और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना, क्योंकि ये एकमात्र ऐसा चैनल है जहाँ पे आपको forex की भी सारी डिटेल्स मिलेगी, स्ट्रैटेजी सीखने को मिलेगी, स्टॉक मार्केट के बारे में मिलेगा, निफ्टी बैंक निफ्टी के एनालिसिस मिलेगी, क्रिप्टो की पूरी जानकारी मिलेगी, और जो भी अच्छे खासे ऑल्ट कॉइन्स हैं उनके बारे में हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। इन शॉर्ट ये कहना चाहता हूँ कि तीनों मार्केट पे अगर आप फोकस करते हो, उनको स्टडी करते हो, तो आपकी एनालिसिस और बेहतर होती जाती है। ओके, क्योंकि हर एक मार्केट से आपको कुछ ना कुछ ज़रूर सीखने को मिलता है। ओके, क्रिप्टो मार्केट अलग चीज़ है जिसमें बहुत क्विक प्रॉफिट होता है, काफ़ी अच्छा खासा मूवमेंट्स होती हैं। ओके, स्टॉक मार्केट अपनी अलग जगह है, forex बहुत बड़ा मार्केट है, ठीक है, तो हर मार्केट की अपनी एक खूबी है। तो दोस्तों अभी तक के लिए बस इतना ही, जल्द मिलेंगे, तब तक के लिए take care and have a great day.